Hello everyone, welcome to commerce lectures. I am Neha. आज करेंगे हम class 12 Indian economic development and आज का हमारा टॉपिक है elements of new economic policy. So इसके तीन एलिमेंट्स थे, ठीक है, जो कि गवर्नमेंट लेके आई थी, liberalisation, privatisation and globalisation. And guys, अगर ये नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं liberalisation में क्या हुआ था। It means removing all unnecessary control and restrictions on private enterprises. Example है इसका लाइसेंसिंग सिस्टम, यानी प्राइवेट सेक्टर पे, प्राइवेट कंपनीज पे बहुत सारे टाइप के रेस्ट्रिक्शंस थे, उनके लिए बहुत रूल्स थे, हर एक छोटे-छोटी चीज़ के लिए उनको लाइसेंस लेना पड़ता था। तो liberalisation में क्या किया गया, ये सारी कंडीशंस, ये सारे कंट्रोल सब कुछ हटा दिया गया। किसके लिए? प्राइवेट कंपनीज के लिए, यानी लाइसेंसिंग सिस्टम को बिल्कुल नाम मात्र कर दिया गया, बिल्कुल हटा दिया गया। आगे है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स अंडर liberalisation. अब क्या चेंजेस आए थे liberalisation में, वो डिटेल में हम पढ़ते हैं। सबसे पहला है इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स, यानी जो इंडस्ट्रीज से रिलेटेड रिफॉर्म्स यानी चेंजेस आए थे। रिफॉर्म्स मतलब चेंजेस होते हैं, तो वो क्या-क्या थे? तो इसमें सबसे पहले है abolition of industrial licensing. Industries तो पता क्या होता है, लाइसेंस भी पता क्या होता है ना। सो इंडस्ट्री से रिलेटेड जो लाइसेंस था वो सिस्टम हट गया था। एन ई पी 1991 यानी न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी 1991 के बाद क्या हुआ, हमें अगर इन कोई भी इंडस्ट्री स्टार्ट करनी है तो लाइसेंस की अब ज़रूरत नहीं थी। आपका मन है कि आपको कोई कंपनी, कोई इंडस्ट्री चालू करनी है, आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हो, आपको गवर्नमेंट से लाइसेंस लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ ये पाँच इंडस्ट्रीज़ को छोड़कर, लिक्वर पता है क्या होता है, जैसे अल्कोहल, सिगरेट पता है क्या होता है, डिफेंस इक्विपमेंट्स जैसे गन्स वगैरह होती हैं, इंडस्ट्रियल एक्सप्लोजिव यानी माइनिंग वगैरह में जो एक्सप्लोजिव यूज़ होते हैं, या कोई डेंजरस केमिकल। अगर ये इंडस्ट्रीज शुरू करनी है तो लाइसेंस चाहिए, अदरवाइज़ और कोई भी बिजनेस आप अपना स्टार्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है contraction of public sector. Contraction, contract word से बना है, यानी कम करना किसी चीज़ को, ठीक है। सो क्या है, जो आपका पब्लिक सेक्टर है यानी गवर्नमेंट कंपनीज है, उनका रोल कॉन्ट्रैक्ट यानी कम कर दिया गया। सो क्या हुआ, एन ई पी 1991 के बाद क्या हुआ, number of industries reserved for public sector was reduced from 17 to 8।
यानी पहले क्या था कि आपकी पब्लिक सेक्टर के लिए, गवर्नमेंट सेक्टर के लिए कुछ इंडस्ट्री रिजर्व थी कि भाई सिर्फ गवर्नमेंट ही इन कंपनीज़ को रन कर सकती है, प्राइवेट लोग जो है इस कंपनी को नहीं चला सकते हैं। तो पहले थी सत्रह, इसके बाद कर दी गई आठ, सिर्फ आठ ऐसी इंडस्ट्रीज थी जिसमें सिर्फ गवर्नमेंट का हक था। लेकिन 2010-11 में क्या हुआ, इन इंडस्ट्रीज़ को और कम कर दिया गया, सिर्फ टू कर दिया गया। यानी सिर्फ दो इंडस्ट्रीज़ ऐसी थी जहाँ सिर्फ गवर्नमेंट जो है काम कर सकती है, प्राइवेट लोग नहीं खोल सकते हैं, वो है एटॉमिक एनर्जी और रेलवेज़। नेक्स्ट है de reservation of production areas. इसमें क्या है देखो, many production areas which earlier were reserved for small scale industries were de reserved. यानी पहले क्या था, कुछ प्रोडक्शन एरियाज यानी कुछ चीज़ों की प्रोडक्शन ऐसी थी जो कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ के लिए थी, यानी कि सिर्फ स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ के पास राइट था कि वो इन पर्टिकुलर चीज़ों का प्रोडक्शन कर सकती हैं, उसको डी रिजर्व्ड कर दिया, यानी वो हटा दिया रिजर्वेशन सिस्टम कि अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ ही स्टार्ट कर सकती हैं, कोई भी इंसान बड़ा हो छोटा हो, जिसके पास ज़्यादा पैसा हो कम पैसा हो, कोई भी आके इन इंडस्ट्रीज़ में अपना हाथ जमा सकता है। सो एन ई पी 1991 के बाद क्या हुआ, इंडस्ट्रीज़ के पास फ्रीडम आ गई। अब वो खुद डिसाइड कर सकते थे कि भाई कौन से प्रोडक्ट में उनको डील करना है, यानी किस चीज़ का प्रोडक्शन करना है, किस चीज़ का नहीं करना है। आगे है expansion of production capacity. Production capacity का मतलब है ज़्यादा प्रोडक्शन, एक्सपेंशन का मतलब है कि बढ़ाना, तो प्रोडक्शन कैपेसिटी को बढ़ाना, ये कर दिया गया। कैसे? Earlier there was need to acquire licence regarding the quantity to be produced. यानी पहले क्या होता था, पहले क्या होता था, अगर आपको जो है यहाँ पे देखो लिखा हुआ है, earlier there was need to acquire licence regarding the quantity to be produced. कितनी भी क्वांटिटी आपको प्रोडक्शन करना है इसके लिए आपको लाइसेंस लेना पड़ता था। मतलब पहले आप गवर्नमेंट के पास जाएँगे, वहाँ से परमिशन लेंगे, लाइसेंस लेंगे, जितना गवर्नमेंट अलाउ करेगी सिर्फ उतना ही प्रोडक्शन करेंगे, पहले ये था। लेकिन 1991 के बाद क्या हुआ, अब फ्रीडम दे दी गई, ठीक है, प्रोड्यूसर्स को या इंडस्ट्रियलिस्ट को कुछ भी बोल दो, फ्रीडम दे दी गई कि जो मर्जी बनाओ, व्हाट टू प्रोड्यूस यानी जो मर्जी प्रोडक्शन करो, हाउ मच टू प्रोड्यूस यानी जितनी मर्जी क्वांटिटी में प्रोडक्शन करो, आपको लाइसेंस लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपकी इच्छा है। नेक्स्ट और लास्ट है freedom to import capital goods, यानी आज़ादी दे दी गई इंडस्ट्रियलिस्ट को कि आप कैपिटल गुड्स इंपोर्ट कर सकते हैं, यानी बाहर के देश से अपने देश इंडिया में मंगवा सकते हैं। कैपिटल गुड्स वो गुड्स होते हैं जो जैसे कि मशीन्स वगैरह हो गई हैं जो और आगे फर्दर प्रोडक्शन में हेल्प करती हैं।
सो ना एनईपी के बाद क्या हुआ, इंडस्ट्रियलिस्ट को फ्रीडम दे दी गई कि भाई कैपिटल गुड्स मंगवाओ बाहर के देश से, अपनी टेक्नोलॉजी को अपग्रेड, अपग्रेड करो और इम्प्रूवमेंट लेके आओ टेक्नोलॉजी में, बाहर से टेक्नोलॉजी मंगवाओ। सो परमिशन की बिल्कुल ज़रूरत नहीं थी गवर्नमेंट से। अगर आपको कोई भी इंटरनेशनल एग्रीमेंट करना है, यानी बाहर के देश से कुछ भी टाइप का इंपोर्ट करना है, तो आपको जो है परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं थी। इससे वीडियो खत्म हुआ। Thanks for watching this video, please like share subscribe.